आज की वीडियो में बेसिकली आप लिवको स्किन की बारे में जानकारी पाएंगे जो लिवको स्किन सीरप होता है इसका परियोग कहां किया जाता है क्या कॉंट्र अंडिकेशन होता है क्या साइड एफेक्ट होता है सब कुछ आप देखेंगे और अगर आप इस वीडियो को लाट तक देख लेते हैं तो काफी कुछ इनफारमेशन आपको आज मिल जाएगी सो देखते रहे है यहां देखे लिखा गया है बिसिकली लिवको स्किन बिसिकली एमिल फार्मा दोरा इसको बनाया जाता है अभी आपको एक हरवल प्रोडक्ट है हम अगले स्लाइड पर देख लेते हैं जो है योजिस मतलब लिवको एसकिन को आप कहां कहां योज करेंगी बिसीकली विटीलिगों में इसका योज किया जाता है सप्यद दाग किसी के बाडी पर हो गया है वहाँ जो है लिवको स्किन का प्रेयोग अगर आप करते है तो उससे काफ़ी हद तक आराम मिलता है और सफेद दग जो अगर आप लंबे समय तक इसको यूज करते हैं तो खत्म हो ही जाती है जिसलिए आपकी इम्यून रिस्पांस को भी मैनेज करता है अगर आपकी इम्यूटियों गरा कमजोर है बार-बार बीमार होते रहते हैं तो ऐसे में एमिल का लिवकु स्क्रिण सीरफ काफी फादे मन्त सबित होता है इसकी इन्फ्लामेसन आ गई है और इरिटेशन होता है तो इसको भी यह ठीक करता है किसी भी प्रकार की इसकिन से सम्मंधित प्रावलम है तो वहाँ जो है लेवकोई इसकिन कुछ न कुछ काम जरूर करेगा और मेन काम जो है इसका विटीलिगो में ही है बात का लेते हैं कुछ प्रिकासन भी रखनी होती है जैसे कि इसको लेते समय आप नानमेज का प्रियोग नहीं करना है तेल मिर्च मसाला आपको नहीं खाना है धोब से बचा कर रखना है बच्चों की पहुंच से भी इसको दूर रखना है वरना बच्चे जो है गिरा देंगे या फिर पूरी बोतल पी जाएंगी तो उनकी जो है डिर्ट तक हो सकती है सराप का सेवन वगरा आपको नहीं करना है यतना तो काम आप कर सकते हैं लेकिन यहां बात कर लेते हैं डोच के बारे में आफिर कितनी मात्रा में देना होता है तो एल्ट में एक एमेल देना होता है । बैडि मतलब वन एमेल समको देना होता है जो बच्चे हैं इनको जो आधा एमेल ही दिया जाना चाहिए जैश। उसके बाद उसको पी जाएंगे आप बेडी के अउसर जो सेवन कर सकते हैं खाना खाने के बाद बाद